बांग्लादेश और वियतनाम जैसे देशों से भारतीय कपास की मजबूत मांग से कपास कैंडी की कीमतें तेजी के साथ कारोबार करती दिखाई दे रही है। हालांकि वैश्विक बाजार में सुस्त मिलिंग मांग और सुस्त धागे की मांग के कारण कीमतों में तेजी पर ब्रेक लगती दिखाई दे रही है। दरअसल ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में एक बेहतर फसल की उम्मीद थी, लेकिन फिलहाल कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय कपास सलाहकार समिति ने अगले सीजन 2024 से 25 के लिए कपास उत्पादक क्षेत्र, उत्पादन, खपत और व्यापार में बढ़ोतरी का अनुमान लगाया है। इसके अतिरिक्त 2023 से 24 में भारत के कपास स्टॉक में लगभग 31 परसेंट की गिरावट आने की उम्मीद है, जो कम उत्पादन और बढ़ती खपत के कारण तीन दशकों में अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया है। भंडार में इस कमी से दुनिया के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक से निर्यात बाधित होने और वैश्विक कीमतों को समर्थन मिलने का अनुमान है, जिससे संभावित रूप से घरेलू कीमतों में वृद्धि होगी और स्थानीय कपड़ा कंपनियों के मार्जिन पर असर पड़ेगा। 2024 से 25 विपणन वर्ष को देखते हुए भारत के कपास उत्पादन में दो प्रतिशत की कमी आने का अनुमान है, क्योंकि किसानों ने उच्च रिटर्न फसलों की ओर रुख किया है। हालांकि प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में धागे और कपड़ा की मांग में सुधार के कारण मिल की खपत में दो प्रतिशत की वृद्धि होने का अनुमान है। एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल कपास पर आयात शुल्क में कमी की हालिया अधिसूचना के साथ आयात में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने का अनुमान है। Bureau report, Market Times TV.